नमस्कार, हिंदी साहित्य वारता में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ दोस्तों JRF हिंदी 2021 की तैयारियों के अंत्रकत हम अपना 1.2 हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ रहे हैं देखी इसके अंत्रकत हमने बक्तिकाल तक के जो पूरे कर पूरा हमारा इकाई 2 था उसको complete कर लिया था अगर आपने अभी तक बोवाले lectures नहीं देखे हैं तो आप इकाई 2 के नाम से हमारी प्लेलिस्ट पनी है उसको देख सकते हैं आज हम इसके अंत्रकत पढ़ेंगे देखिए रितिकाल और इसका ये first part होगा हमारा इसमें हम मेनली रितिकाल की जो समाजिक और सांस्क्रिक पिष्ट पूमी रही है या परिस्थितियां रही है उनके बारे में हम पढ़ेंगे साथी साथ आपका जो रितिकाल इन प्रवित रितिकाल इन रचनाएं या रितिकाल की जो हम मानते हैं रितिकाल ये है तो उसके पीछे कौन-कौन सी परिस्थितियां रही है या पिष्ट भूमी क्या रही है ये चीज़ समझना बहुत जरूरी होता है तो इन चीज़ों को हम आज डिसकस करेंगे तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं राजनितिक प्रिष्ट भूमी से देखी अगर हम बात करें राजनितिक प्रिष्ट भूमी की तो रितिकाल जो है राजनितिक दिच्टी से मुगलों के शासन के साथ वैभव के साथ क्या था वो उसके हरास पतन और विनाश का काल कहा जाता है रितिकाल के बारे में ये पंक्ती UGC net की परिक्षा में पहले पूची गई थी, इसलिए मैंने इसको यहां पर रख दिया है, जो भी चीज मैं आज आपको बता रहा हूँ, देखिए ये चीज आपको हिंदी साहीते कहतियास जॉक्टर नगेंदर की पुस्तक में मिल जाएगा, क्योंकि उन्होंने जो रिती काल इनप्रिष्ट भूमी है, उसको बहुत अच्छे तरीके से उसमें डिस्क्राइब किया हुआ है, तो आप उस वाली बुक से पढ़ सकते हैं, तो ये कहते हैं कि जो रिती काल है, देखिए वो क्या है, तांचिक दिष्टी से अगर उसकी बात की जा और उनके शासक थे, और उनके शासनवी ये कहते हैं कि धार्मी को द्रब शुरू हो गे थे, अव्यवस्था अशांती बढ़ गई थी, और चोटे-चोटे चागिर्दार भी सोयम को सुतंत्र गोशित कर बैटे, तो मतलब कहने का भी प्राहिए है कि पूरी के पूरे एक त कर्श पर था, वो मुगल दीरी-दीरी क्या है, पतन की ओर जाने लग था, तो पतन की ओर जाने का कारण ही यह होता है कि जब आपका शासक क्या है, वो भोग विलास की दुनिया में पढ़ जाता है, ठीक है, भोग विलास की चीज़ों में पढ़ के ही, बड़े से बड़ा स सबसे पहले अहमेद शाह अबदाली और नादरी शाह दोनों ने आकर्मन किया और जिसकी वज़ास से क्या है मुगल राजय जो पूरी तरह से धुस्त हो गया और यहां पर अंग्रेजों ने इसी स्थितिय का फाइदा उठाया और 1803 तक पूरे उत्री भारत में उन्होंने अ स्थिति थी वो बहुती खराब हो चुकी थी वो भी भोग विलास की जिन्दगी जी रहे थे जिसके चलते उनका भी खात्मा हो गया तो इस तरीके से पूरे के पूरे भारत में अगर हम देखें तो उस वक्त क्या था आपकी जो राजनितिक पिष्ट भूमी थी वो उतल प भाविक है तो यही चीज हम रितिकाल में पाते भी हैं चलिए अब हम देख लेते हैं रितिकाल के बारे में इसकी जो समाजिक विष्ट भूमी है उसके बारे में देखिए समाजिक विष्ट भूमी की बात की जाये कि समाजिक दिष्टी से यहकाल शुरू से अंत तक जाते हूँ भी करना ही पड़ता है ठीक है तो इसलिए इसको कहा है कि ये भी शुरू से अंत तक क्या है अधपतन का ही यूग कहा जाता है क्यों कि इसमें सामंत शाही का बोल बाला था सामंत शाही का मतलब क्या है कि देखिए इसमें आपको क्या है जो सामंत शाही था उसका प्रभाव के है, जन समान्य पर पढ़ा, क्योंकि समाजिक विवस्ता का जो केंदर विंदु की सको माना जाता था, इसमें राजा को ही या शासक को ही माना जाता था, और इस वर्ग के जो क्रिशक है, या सेट सहुकार, विपारी त्यादी, ये सबी क्या आते थे, शोशीत आत समाज के प्रतियक वर्ग में ठीक है नैतिक मूलियों के हरास का ये यूग माना जाता है क्योंकि इसमें आप देखते हैं कि जो रिश्वत खोरी थी वो अपने चरम पर थी और साथ ही साथ जो महिलाओं के साथ या फिर स्री जो कन्या थी उनके अपहरणों को क्या माना जाता ये एक साथारन सी बात थी कि इसके लिए अभिजात वर्ग के लोगों के लिए जिनको इलीट क्लास कहा जाता है तो इस तीके से कहा जा सकता है कि समाजिक प्रिश्ट भूमी के अधार पर भी क्या समझा जा सकता है कि ये काल जो है पतन का ही योग कहा जाता है क्यूंकि बह सांस्कृतिक परिस्तिती है देखिए अगर राजनितिक और समाजिक स्थिती ही सही नहीं है तो सांस्कृतिक परिस्तिती अपने आप में कभी भी सही नहीं हो सकती ये चीज़ सभाविक है और यही चीज़ हम रितिकाल में भी पाते हैं कि इसी राजनितिक और समाजिक परिस् था मुस्लमान पीरों के तकिये पर जाकर मनुरत सिद्ध करते थे और जनता के जो अंद विश्वास का लाब उठाकर पुजारी और मौलवी जो है बहुत ही गिनोने कारे करते नजरा आते थे जैसे आज की ये समय में भी हम देखते हैं कि इस तरीके से जो वेब सीरीज अभी ये बहुत फेमस है देखी आश्रम उसमें ये सारी चीज़े अच्छे तरीके से बताई थी ठीक वैसा ही क्या था उस वक्त होता था ठीक है पुरानी परंपरा के जो सुफी संतों के बावजूद किसी में भी कबीर नानक जाहिसी जासी प्रतीभा नहीं थी जो जन जीवत क प्रभावित कर सके तो कहने का मतलब ये देखिए उससे पहले जो भक्तिकाल में जो निर्गुण ज्यानमारगी संतों थे जिनको समासुधारक माना जाता है जैसे कबीर का नाम सद्प्रमुक्ता से ली जाता है कि वो संतबाद में और समासुधारक पहले हैं वैसे हालां कि उस योग में थे रितिकाल में कुछ लोग थे लेकिन उनमें वैसी प्रतीभा नहीं थी कि वो जन जीवन को प्रभावित कर सके और उनमें कोई क्रांती कारी परिवर्तन ला सके यहाँ पर आप एक और चीज़ देखते हैं कि जो रामचरित मानस जिसको भक्तिकाल में वह व राब हो चुकी थी आगे अब हम देख लेते हैं देखे इसकी जो साहीतिक परिश्दितियां थी वो कैसी थी कि किस तरीके का साहीतिय रचा गया देखिए साहीतिय और कला की दिश्टि से इस काल को समरिद्ध काल कहा जा सकता है लेकिन वो एक हद तक देखिए एक हद तक कै कि जीतने भी आपके साहीत्यकार थे उस वक्त प्रति एक आश्रेदाताओं की आश्रे में वो रहते थे और उनको सरवोच सम्मान भी वहाँ पर मिलता था हाला कि वो आमजन समाने से ही थे लेकिन उनको विशेश मान सम्मान मिलता रहता था राजाओं के यहां क्यूंकि वो र भाव था चहां पर समाजिक, राजितिक और आपका जो सांस्कितिक परिदिश्टी से हम देखते हैं कि स्थिती देनिय थी, उसकी और ध्यान न देकर वो क्या कर रहे थे, रजाओं की आशरेदातों कि इस तूती में ही अपना समय विता रहे थे और उस तूतिके की ही रच रह लगा जिस अन्य विश्यों पर लिख सकते थे, उन पर उन्होंने नहीं लिखा उतना जादा जितना लिखना चाहिए था, और ये सो बावी की वितान था कि नहीं लिख पाते, अगर उनके खिलाब लिखते तो उसका हश्र जो है, वो किस तरीके से हो सकता था, जैसे घंणन सो भावी की है, ये मैंने आपको पहले भी बिता दी, कि जितनी भी साहितिक रचनाय उन्होंने रची फिर, वो सिर्फ वर सिर्फ राजाओं को परसंद करने के लिए ही रची जाने लगी थी, तो ये होगी साहितिक परिस्तितियों की बात, अब अगर हम बात करें, इसकी ज बारे में ही प्रशन पूछे जाता है, आप देखते हैं कि दूसरे जो हमारे आदिकाल, रितिकाल, भक्तिकाल या फिर छायावाद, इन सब की विशेष्टाओं के बारे में थोड़ी-थोड़ी सी चीजे जानना बहुत जरूरी है, और ऐसे कई बार प्रशन पूछे जाते हैं, तो परिस्तितियों से रिलेटेड, प्रिष्ट भूमी से रिलेटेड जो चीजे हैं, वो आपको थोड़ी-थोड़ी हलकी-हलकी याद होना बहुत जरूरी है, चलिए, अब हम देख लेते हैं कि इसकी जो प्रमुख प्रवरितियां हैं, वो कौन-कौन सी हैं, तो में प्रमुख प्रवरितियां, दूसरी गौन-प्रवरितियां, जो दो हैं देखिए, आपका रिती निरूपन और श्रिंगारिकता, तो रिती निरूपन का मतलब यह हैं, जो भी आपके जितने भी रितिकालिन कवी हुए हैं, उन्होंने रिती में बंद कर ही रचनाएं, रच नहीं थी, उन्होंने कोई भी बदलाव नहीं किया, और ठीक वैसे ही रचनाएं, उन्होंने रच डाली, ठीक है, दूसरी कवी ऐसे हुए हैं, जिन्होंने वो क्या किया, रिती कालिन जो पहले ही से चलिया रही थी, संस्कित के जो अचारे थे, उनकी तरह रचना है तो तो रिती निरूपन का मतलब यही है, ठीक है, बात अगर श्रिंगारिक्ता की जाए, तो श्रिंगारिक्ता का तो सभाविक्सा है, कि राजां को खुश करने के लिए, किसी सुंदर स्त्री का वन्यन वो कर देते थे, हैना उसके नक्षिक का वन्यन अच्छे तरीके से, या फिर यूँ कहें, कि श्रिंगारिक्ता अपने चरम पर थी, किसमें रिती काल में, तो इसी के चलते जो विशुनात हुए हैं, देखिए, उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने ये कहा है, कि आपका जो रिती काल है, वो क्या है, श्रिंगारिक काल है, ठीक है, श्रिंगार काल उ इसको नाम दिया है, वो इसी के चलते दिया है, क्योंकि अधिक्तर जो रचना है थी, वो श्रिंगारिक्ता की प्रवृति को लिये हुए थी, नेक्स आती इसकी जो गौन प्रवृतिया हैं देखिए, सबसे पहले इसमें वीर कावे, तो वीर कावे से देखिए, या इसको प्रशस्ती मूलक भी कहा जाता है, तो रितिकाल के जो अधिकांश का भी हुए है, वो किसी ने किसी राजा के आश्रे में रहे हैं, यह हम सब लो को प्रसंद करने के लिए ही, वे उनके द्वारा जो भी युद्र लड़े जाते हैं, या गए हैं, इनकी विर्ता का ये क्या करते थे, अति-शोक्ति-पूर्ण वर्नन करते थे, ठीक है, उसके बाद आता है अगला जो भक्ति-परक कावे है, तो देखिए, भक्ति-परक का काव्य का मतलब क्या है कि रितिकाल से पहले भक्तिकाल था तो उसकी कुछ एक अंश काहून, सो भावी कहा कि कहां पर हमें मिलेगा, रितिकाल में मिलेगा, तो यही चीज कहां पर देखने को मिलती है, और निती परक काव्य भी हमने, जब हम भक्तिकाली इन गौन काव्य के ब आपके बीच में रख दी हैं इसे related प्रशन UGC net की परिक्षा में कई बार पूछ ले जाता है तो इसलिए इसकी पिष्ट भूमी और इसकी जो मेन मेन प्रवरिति हैं वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं तो फिलाल आज के लिए इतना ही दोस्तों वीडियो अच्छा लग हैंट